नमश्कार मैं दिगमर कस्याब नियोर थेरपिस्ट पिछले 18 वर्शों से नियोर थेरपी की प्रैक्टिस कर रहा हूं आज हम बात करने वाले बहुत ही important topic what is नियोरो थेरपी नियोर थेरपी क्या है नियोर थेरपी भारतिय चिकित सा पधती है इसके founder डॉक्टर लाजपत्राय महराजी है, यह अनुभव सिद्द चिकित सा पधती है experiential therapy है, निएरोथिरेपी प्राचिन गाल में भी भिदमान थी या कहें कि रिशी मुनीयों के काल से नियूरो थेरपी पिर्चनल में थी लेकिन कुछ कारणवर्ष नियूरो थेरपी दब गई लेकिन प्राजिन काल में इसको हम नाड़ी मर्दन किरिया के नाम से जानते थे लेकिन डॉक्टर लाटपत्राय महरा जी ने इस प बॉड़ी के अलागल पार्ट्स पर ब्रेशर देकर बॉड़ी के सिस्टम को ठीक करते हैं नियूरोतेरपी नर्व्स हॉर्मोन्स पर वर्प करती है नियूर्थरभी में 6 seconds का बहुत महत्व है नियूर्थरभी में हम acid alkaline को balance करते हैं अगर हम divide करें इस प्रिकार से तो left side हमारी acid है और right side हमारी alkaline है जब acid alkaline का balance disturb हो जाता है इनमें imbalance हो जाता है इनमें आसंतुलन हो जाता है तो हमें रोग हो जाते हैं हमारे सरीर में दो kidney है एक right side एक left side right kidney 80% alkaline और 20% acid filter करती है ऐसे ही हमारी left side में जो kidney है वह 80% acid और 20% alkaline filter करती है जब इन kidney का function disturb हो जाता है तो हमें रोग आ जाते हैं यूडी एफ undigested food in इस्टूल अगर हमारे motion में अनपचा खाना आता है तो हम रोगी हो सकते नाभी का हमारे सरीर में बहुत महत्पूर्ण योगदान है कहा जाता है कि इस रस्टी की उत्पत्ती भी नाभी से हुई है जब बच्चा मा के गर्ब में होता है तो इस नाभी से जुड़ा होता है और जो माँ खाती है वह बच्चे को लगते हैं बच्चे की ग्रोथ भी उसी प्रकार से होती है तो नियूरो थेर्पी में हम ऐसे इल्क्लाइन को बैलेंस करते हैं है हमारी बॉडी के अंदर 11 सिस्टम है यानि कि कहें कि नियूरो थेर्पी 11 सिस्टम पर करती है जैसे डाइजे की सिस्टम एंड़क्राइंस रैंस शिटम新कौ है रेसर शिस्टम रिप्रोड़्य सिस्टम बिलाड़ से 11 हमारी बॉडी के अंदर कह वार क кाम करते है रोग को बड़ी बीस मिनट से आदे घंटे की थेरेपी रहती है हर व्यक्ति नियूर थेरेपी से इलाज करा सकते हैं एक महिने का व्यक्ति भी इस थेरेपी द्वारा इलाज करा सकते हैं और सौ साल का व्यक्ति भी इस थेरेपी द्वारा स्वास्तलाब ले सकते हैं छोटे बच्चे और और टीव करसकते हैं कोई भी वीमारी ऐसी नहीं इस जो नियूर॥ से छीक ना की जा सकती हो किसी को अभी रोग आया है तो जल्दे ठीक हो जाता है किसी को chronic disease हो गई है तो उसमें थोड़ा समय लग सकते हैं छोटी से छोटी भीमारी से लेकर बड़ी से बड़ी बीमारियों को भी हम नियूर्थरेपी में बड़ी आसानी से ठीक कर सकते हैं चाहे किसी को सर्वाइकल है गर्दन दर्ज है डिप्रेशन है एंसाइटी है डाइबडीज बीपी थाइरेड पार्किंसन फ्रूजन शोल्डर नेवल डिस्प्लेश्मेंट ना भी नले कौडी धर आई बीएस नीपेंट स्याटी का मस्कुलर डिस्ट्रोफी पार्किंसन मोटर नियूर्ण सीजोफ्रेनिया यानि कि कोई भी डिजिज ऐसी नहीं है जो नियूर्थरेपी द्वारा ठीक ना की जा सकती हो बड़ी असानी से सभी रोगों का इलाज नियूर्थरेपी द्वार ऒढ़त आसानी से सिखाइ सकती है किसी भी एज का व्यक्ति नियूर्थरेपी सीख सकता है किसी पी चावनियूर्थरेपी ले सकता है दोस्तौ मुमीद करता हूं यह उतनी बहुत इंस फॉर्मय थिव होने